So hello friends, welcome back again with a fresh new video. आज मैं आप सभी को बहुत इंपॉर्टेंट Lifestyle Tips दूंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका height ग्रोथ के लिए। एंड वीडियो को मैं आज छोटा रखने वाला हूं, तो काइंडली आप वीडियो को एंड तक देखना एंड ये आपको बहुत फायदा करेगा, बिकॉज यही चीज चाहिए अगर आप अपना height ग्रोथ को करना चाहते हैं। तो kindly watch this video till end. And जिनको भी मेरे से height ग्रोथ का ट्रेनिंग लेना है, ऑनलाइन ट्रेनिंग, फिर आप मेरा मेल आईडी पे कांटेक्ट करें एंड वहां पे मैं आपको डिटेल्स दूंगा कि आपको कैसे ट्रेनिंग ज्वाइन करना है। अगर आप एक स्टूडेंट हो या आपको उम्र 25 साल तक है, 26 साल, 27 साल भी है, तो फिर आप ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हो। आप मेरा गाइडेंस के अंदर रहेंगे, आपको डाइट प्लान, वर्कआउट प्लान दिया जाएगा। ईच एंड एवरी वीक मैं आपको ट्रैक करूंगा कि आपका प्रोग्रेस क्या है। So if you want to join the training then contact on my mail ID. So number one thing that you have to implement in your lifestyle is that tracking your weight. आपका वेट क्या है, आपका बॉडी वेट बहुत कुछ बताता है कि नेक्स्ट आपको क्या करना है। बॉडी वेट से ही आपको पता चलेगा। सो, जो height बढ़ाना चाहते हैं, मैं उनको थ्री ग्रुप्स में डिवाइड करना चाहता हूं। नंबर वन जो बहुत पतला है, नंबर टू जो नॉर्मल है, ठीक है, एंड नंबर थ्री जो मोटा है। सो, इन तीनों के लिए स्ट्रेटेजी टोटली डिफरेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले आपको जानना है कि आपका बॉडी वेट क्या है। सो, इन तीनों का गोल एक ही होना चाहिए, एक अच्छा लीन बॉडी जिसमें मसल मास ज्यादा हो। बिकॉज अगर आपका बॉडी में मसल मास रहेगा, height ग्रोथ में आपको बहुत बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगर आप कुछ खाना खाते हो, सपोज उसमें शुगर भी बहुत ज्यादा है, तो वो शुगर आपका मसल्स एब्जॉर्ब कर लेता है as a source of energy. And वही अगर आपका बॉडी मसल मास कम रहता है, आपका ब्लड से शुगर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, बॉडी में फैट परसेंटेज बढ़ता है, शुगर डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है, फिर आपका एच जी एच लेवल कम रहता है। तो मसल मास बहुत इंपॉर्टेंट है। तीनों को अपना मसल मास बढ़ाना है, चाहे आप स्किनी हो, चाहे आप मोटे हो, चाहे आप नॉर्मल हो, तीनों को अपना मसल मास बढ़ाना है। आपको एक हेल्दी बॉडी फैट परसेंटेज में आना है। तीनों का रास्ता अलग-अलग है, लेकिन तीनों का गोल सेम होना चाहिए। जब आप मसल मास पुट ऑन करेंगे तो आपको बहुत सारा फायदा होगा height ग्रोथ करने में। एंड जब आप मसल मास को बढ़ाना चाहेंगे, ऑटोमेटिकली आपका प्रोटीन इंटेक हाई रहेगा, वर्कआउट अच्छा रहेगा, फिर इधर आपका height भी बढ़ना चालू होगा, ठीक है। दूसरा चीज जो आपको इंप्लीमेंट करना है, आपको अपना मील्स को ट्रैक करना है। आपको एक वेगिंग स्केल रखना है। आपको यह जानना पड़ेगा कि आपका बॉडी टाइप के हिसाब से आपको कितना डेली कैलोरीज चाहिए, कितना प्रोटीन चाहिए, कितना फैट्स चाहिए, कितना कार्ब्स चाहिए, कितना आपको फाइबर चाहिए एंड कितना आपका वाटर इंटेक होना चाहिए। सो सपोज आप अपना मील में राइस ऐड करेंगे, दाल ऐड करेंगे, चिकन ऐड करेंगे या फिश ऐड करेंगे, सब्जी ऐड करेंगे, तो आपको मेजर करना है। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई नॉर्मल है, तो तीनों के लिए राइस का क्वांटिटी, चिकन का क्वांटिटी, फिर आपका वेजिटेबल्स का क्वांटिटी, हर चीज का क्वांटिटी अलग रहेगा, तीनों का डाइट सेम नहीं है। तो आपको सबसे पहले जानना है कि आपको कितना कैलोरीज चाहिए, उसके बाद जो आपका मील प्रिपरेशन रहेगा उसको आपको ट्रैक करना है, वेगिंग स्केल लेना है एंड आपको ट्रैक करना है कि आप कितना चावल खा रहे हैं, आप कितना अंडा खा रहे हैं, कितना चिकन खा रहे हैं, हर चीज को ट्रैक करना है। आपको जानना है कि कितना प्रोटीन जा रहा है, कितना कैलोरीज जाना है। फिर जैसे कि आपको सपोज डेली 2000 कैलोरीज चाहिए, तो मैं मानता हूं कि आप 2000 कैलोरीज को 5 मील्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो मॉर्निंग में आप 400 कैलोरीज लो, उसके बाद 3 घंटे बाद फिर आप 400 कैलोरीज लो, फिर 3 घंटे बाद फिर आप 400 कैलोरीज लो। आपको ऐसा नहीं करना है कि एक ही टाइम आप 1000 कैलोरीज ले रहे हो, यहां तक खाना खा रहे हो, क्या होगा, आधा खाना आपका बर्बाद जाएगा। आपका बॉडी क्या करेगा, आधा लेगा या आधा से भी कम लेगा, फिर प्रॉपर डाइजेशन नहीं होगा, तो पूरा खाना लगेगा नहीं आपका बॉडी में। सो, सबसे पहले आपको अपना मील्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है throughout the whole day. And इसका और एक फायदा कि आपका मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा होता है। एक ही टाइम आपको इतना यहां तक खाना नहीं खाना है, आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। सो, इसके लिए आपको अपना मील्स को ट्रैक करना है कि आप अपना मील्स में क्या खा रहे हो, उसके लिए जरूरी है वेगिंग स्केल। तीसरा चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, you have to track your steps. चलना, वॉकिंग, ये बहुत जरूरी है अगर आप अपना हाइट ग्रोथ करना चाहते हैं। वॉकिंग का बहुत सारा फायदा है एंड वॉकिंग का एक सबसे बड़ा जो फायदा है, ये क्या करता है, फैट लॉस, या आपका बॉडी को लीन रखने में, या ब्लड शुगर लेवल को लो रखने में, एजेस को हाई करने में, even sleep, digestion and bone density को इंप्रूव करने में वॉकिंग का बहुत ज्यादा रोल है। सो, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डेली मिनिमम 10,000 स्टेप्स डेली चले, 10,000 steps each and every day, and max to max आप डेली 20,000 स्टेप्स चल सकते हो। सो, आपको लगता है कि आप बहुत चलते हैं, आपको ऐसा फील होता होगा, लेकिन अगर आप एक दिन ट्रैक करेंगे कि आप कितना चलते हो तो आपको पता चल जाएगा कि आप बहुत ही कम चलते हो। सो, आपको मिनिमम 10,000 स्टेप्स चलना है, मैक्सिमम 20,000। तो जितना स्टेप्स आप इंक्लूड कर पाएंगे, चाहे पतले हो, आप मोटे हो, चाहे नॉर्मल हो, कुछ भी हो, आपको 10,000 स्टेप्स चलना ही है। एंड अगर आप उसको बढ़ा सकते हो तो और भी ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा, बिकॉज वॉकिंग का बहुत ही बड़ा रोल होता है। मैंने कहा वॉकिंग का बहुत ही बड़ा रोल होता है आपका हाइट ग्रोथ में। उसके बाद जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपको ट्रैक करना है कि आप क्या एक्सरसाइजेस कर रहे हो, आपका जो वर्कआउट रूटीन है उसमें क्या-क्या एक्सरसाइजेस है, आप क्या कर रहे हैं वो मैटर कर रहा है। आप बस लटक रहे हैं या बस स्किपिंग कर रहे हैं, फिर आपका वर्कआउट कंप्लीट या दो चार करके आपने छोड़ दिया, वो भी गलत तरीके से, क्या कर रहे हैं एंड उसमें कितना इंप्रूवमेंट आ रहा है, ये बहुत जरूरी है। तो मैं बस एक ही एग्जांपल लेना चाहूंगा, एक एग्जांपल देकर आपको समझाना चाहता हूं। सपोज आप हाइट बढ़ाने के लिए एक बहुत ही अच्छा वर्कआउट है जैसे कि पुलअप्स, पुलअप्स लगा रहे हैं, तो अगर आप एक बिगिनर हो तो आपको पुलअप्स करने में दिक्कत होगा। वाई पुलअप्स करने में आपको दिक्कत क्यों होगा? बिकॉज जब आप पुलअप्स कर रहे हैं आपका शोल्डर मसल्स इंगेज हो रहा है, आपका फोर आर्म्स, आपका चेस्ट, आपका बैक, आपका कोर, इवन आपका ग्लूट्स, आपका हैमस्ट्रिंग, ये सब भी इंगेज हो रहा है, आपका बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, ये सब इंगेज हो रहा है, ठीक है। एंड अगर ये सब मसल्स वीक रहता है, मसल मास नहीं है, साथ ही साथ ये वीक है या बॉडी वेट बहुत ज्यादा है, तो आप पुलअप्स लगा नहीं पाएंगे। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप पुलअप्स लगाना ही छोड़ दो, you have to practice. And क्यों लगा नहीं पा रहे? बिकॉज आपका मसल्स वीक है। तो इसके लिए सबसे पहला स्ट्रैटेजी क्या होने वाला है कि आपको अपना मसल ग्रुप्स को ट्रेन करना है। जैसे कि एक दिन आप अपना आर्म्स को ट्रेन करो, एक दिन बैक को ट्रेन करो, एक दिन शोल्डर, एक दिन चेस्ट, एक दिन लेग्स। तो इस तरीके से जब आप इन मसल्स को ट्रेन करेंगे, ये आस्ते आस्ते बड़ा होगा साइज में, स्ट्रांग होगा, फिर पुलअप्स करना आपके लिए आसान हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट आपका टारगेट होने वाला है, कुछ भी एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें आपको प्रोग्रेस चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पूरा महीना एक ही तरीके से लगा रहे हैं। सपोज आज आप 5 पुलअप्स लगा पा रहे हैं, तो आपका टारगेट होना चाहिए कि ईच एंड एवरी वीक मैं प्रीवियस रिकॉर्ड को ब्रेक करूं। अगर आपने इस हफ्ता में 5 रेप्स लगाया है तो आपका ये गोल होना चाहिए कि नेक्स्ट वीक में आप 6 लगाएंगे, 7 लगाएंगे, फिर नेक्स्ट वीक में 8, 9, इस तरीके से आपको प्रोग्रेस करना है। ऐसा कर करके जब आपको पुलअप्स बहुत हल्का लगेगा तो आप एक्स्ट्रा वेट्स ऐड करो, 5 किलो, 10 किलो, 20 किलो। तो उसके लिए आप एक बेल्ट परचेस कर सकते हैं, एक्स्ट्रा वेट परचेस कर सकते हैं। अगर आप जिम जाते हो तो वहां पे प्रोग्रेसिव ओवरलोड के लिए आपको बेल्ट मिलेगा, प्लेट्स मिलेगा, बारबेल मिलेगा, रॉड मिलेगा। सपोज आप 10 किलो का डंबल उठा रहे हैं, तो आज अगर 5 रेप्स लग रहा है तो नेक्स्ट वीक आपका टारगेट रहना चाहिए कि 10 किलो का डंबल से मैं 15 रेप्स लगाऊंगा। उसके बाद आप वेट को थोड़ा बढ़ा दो, 2.5 किलो, 5 किलो, फिर उसमें आप रेप्स लगाओ, फिर इसमें आपको इंप्रूवमेंट चाहिए। तो मेन कहने का जो मुद्दा है यार कि आपको इंप्रूवमेंट लाना है, progress each and every week. कुछ लोग जो ट्रेनिंग ले रहे हैं मेरे से, सर आप अब एक्सरसाइजेस चेंज कर दो, मैंने कर लिया इनको, एक्सरसाइजेस चेंज नहीं होता है, आपको एक्सरसाइजेस में इंप्रूवमेंट लाना पड़ता है। या और एक चीज कर सकते हो, आप एक्सरसाइज का सीक्वेंस को चेंज करो। अगर आप मंडे चेस्ट कर रहे हैं, ट्यूसडे बैक कर रहे हैं, थर्सडे लेग कर रहे हैं, तो इसका सीक्वेंस चेंज कर दो, मंडे लेग करो, थर्सडे आप बैक करो, तो इस तरीके से आप सीक्वेंस को चेंज करते रहो, ठीक है, ताकि आपको बॉडी का झटका लगते रहे। सो आपको ट्रैक करना है कि आप क्या वर्कआउट कर रहे हैं, स्ट्रेचिंग कितना कर रहे हैं, कितना वेट ट्रेनिंग कर रहे हैं, कितना रनिंग कर रहे हैं, कितना साइकिलिंग कर रहे हैं। आपको अपना वर्कआउट को टोटल ट्रैक करना है, इंप्रूवमेंट लाना है। अगर आप सेम तरीके से करते जा रहे हो, I am betting you that you can't get any progress, zero progress रहेगा, साल भर आप वैसे रह जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज आपको ट्रैक करना है, that is your sleep, most important. जब आप सोते हो आपका हाइट बढ़ता है। ट्रैक योर स्लीप कि आज आप कितना सो रहे हैं। आपको ट्राई करना कि 8 घंटे का स्लीप लेना है, वरना कुछ भी फायदा नहीं होगा। You have to track your sleep. Sleep को ट्रैक नहीं कर रहे हो फिर मैंने जितना भी चीज बताया सब बेकार है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace bye, take care, love you.